कैसे हैं आप सब? तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी बच्चों को BBMKU यूनिवर्सिटी में FYUGP semester third session बाईस छब्बीस में आप सभी बच्चे पढ़ रहे हैं। आपका six paper mathematical computer thinking analysis का हमारा क्लासेस चल रहा था। इससे पहले देखिए मैं आप सभी बच्चों को बता दूं, ये हमारा Probability का यूनिट थ्री का जो टॉपिक चल रहा है Probability, उसमें Probability का ये टॉपिक नंबर टू है, जिसमें हम लोग आज के वीडियो में एडिशनल थ्योरम या फिर कह सकते हैं आप जिसे आप लोग जोड़ वाला थ्योरम कह सकते हैं बचपन की भाषा में बोला जाए तो, और मल्टीप्लिकेशन थ्योरम कंप्लीट करेंगे। इससे पहले Probability का जो बेसिक क्लास होता है, Probability होता क्या है, Probability आप कैसे निकाल सकते हैं, कोई सवाल होगा वो मैंने आपको डिस्कस कर दिया। अगर नहीं देखा है तो जल्द से जल्द जाइए इस वीडियो को देखिए। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को आप लोग लाइक और शेयर कर दीजिएगा। प्लेलिस्ट बना हुआ है और जितना उसे शेयर कर दीजिए, ठीक है। देखिए क्या है, सबसे पहले पढ़ना है कि आपको एडिशनल थ्योरम। देखिए नाम ही है एडिशनल थ्योरम। Probability मतलब होता है पहले बात संभावना, कोई चीज़ होगा नहीं होगा उसका Probability के बारे में आपको चर्चा करना है। तो यहाँ पर हमें देखिए सबसे एक सबसे जरूरी वर्ड पढ़ना है जिसका नाम होता है पता है क्या, म्यूचुअली, ठीक है। म्यूचुअली यहाँ पर एक वर्ड आपको मिलेगा, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नाम का वर्ड मिलेगा। तो सबसे पहले उसी को हम लोग क्लियर करेंगे। देखिए होता क्या है एडिशनल थ्योरम, मतलब समझ में आ गया होगा कि आपको यहाँ पर कोई चीज़ जोड़ना घटाना है। अब कोई घटना आपके पास मान के चलते कोई घटना लिखा हुआ है, ए नाम का कोई Probability हुआ होगा, बी नाम का कोई आपके पास कोई घटना हुआ है। अब इन दोनों के बीच में अगर आपको एडिशनल करना है यानी एडिशन करना है तो इसके लिए आपको कुछ कंडीशन लगाने पड़ते हैं। और इसी कंडीशन को देखिए हम लोग एडिशनल थ्योरम Probability के अंतर्गत पढ़ेंगे, जिसका पहले बात दो सिंबल्स का कुछ समझ लीजिए, मतलब इसका मतलब होता है यूनियन, ठीक है, ए यूनियन बी। इसको पढ़ते हैं क्या पहले मैथ में, ए यूनियन, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो साइंस बैकग्राउंड से बिलोंग नहीं करते उनको दिक्कत हो सकता है। तो इसे पहले जान लीजिए, ए यूनियन बी का मतलब होता है this represent the occurrence of at least one event A और बी, या तो ए या तो ए। तो इसे आप ए यूनियन बी के नाम से पढ़ा जाता है और इसे पढ़ा जाता है इंटरसेक्शन। मतलब यहाँ पर दोनों में कोई ना कोई चीज क्या होगा, कॉमन होगा। अगर नॉर्मल बात करें तो कॉमन वालों को इंटरसेक्शन पढ़िएगा, कोई चीज अगर कॉमन नहीं है या तो या वाला जो ऑप्शन मिलता है ना आपके पास, वो हमें, हमें क्या निकालना है, यूनियन निकालना है। लेकिन दोनों में अगर निकालना है तो आप लोग इंटरसेक्शन निकालिएगा, ठीक है। यहाँ पर किसी भी अगर Probability के ऊपर ए के ऊपर इस प्रकार लगा हुआ इसको बार पढ़ते हैं। बार मतलब नेगेटिव या फिर कह सकते हैं उसका उल्टा हमेशा निकालना है, यानी जो चीज घटना घटेगा नहीं वो आपको निकालना है। जैसे यहाँ लगा हुआ है देखिए, यहाँ पर ए के ऊपर भी बार लगा हुआ है, बी के ऊपर भी बार लगा हुआ है और बीच में इंटरसेक्शन के साथ है, यानी यहाँ पर पढ़ सकते हैं ए के ऊपर भी बार है, यानी ना ही आपको ए चुनना है ना ही आपको बी चुनना है और दोनों के बीच के इंटरसेक्शन वाला पार्ट आपको चुनना है। तो इस प्रकार से पहले कुछ बातों को समझ लीजिएगा, मतलब कि इसका मतलब यूनियन, इसका मतलब हो गया इंटरसेक्शन, यानी दोनों में जो दिखेगा उसको बोलेंगे हम लोग इंटरसेक्शन। दोनों में या तो एक या तो या दूसरा को कोई मतलब नहीं दूसरे से, उसको हम लोग बोलते हैं यूनियन के नाम से जाना जाता है। अब देखिए समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। पहले आपके पास फॉर्मूला है, ये पूरा थ्योरी लिखा हुआ है, ठीक है, पूरा पीडीएफ आपको Telegram ग्रुप में डाल दिया जाएगा, उसके निश्चिंत रहिए, आपको लिखने का चिंता नहीं करना पड़ेगा। आपको पहले क्या है, ये वाला फॉर्मूला याद रखना है, क्या है, P A union B equals to क्या होता है, P A plus P B minus P A intersection B, ठीक है। पहले मतलब समझ लिए, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है, क्योंकि ये सब जो चीज है ना आपको एक बार में पल्ले नहीं पड़ सकता, इसलिए मैं आपसे बच्चों एक एक जो टॉपिक है वो कंप्लीट कर रहा हूँ। इसका मतलब ए यूनियन बी, या तो आपका ए होगा या तो बी होगा। इसके लिए फॉर्मूला क्या होता है, P A plus P B minus P A intersection B. लेकिन यहां पर देखिए एक वर्ड आपको जो मिलेगा, इसका मतलब मैं आपको दिखा देता हूं, देखिए लिखा हुआ है म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट और एक होगा आपके पास जब ये म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं होगा तब। जब म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट होता है तो यहाँ पर आपका फॉर्मूला हो जाता है पी ए यूनियन बी बोलिए, या तो पी ए और बी बोलिए, या तो P A plus P B. यानी म्यूचुअली मतलब होता है जब दोनों में कोई चीज कॉमन ना निकले, और जब कोई चीज कॉमन नहीं निकलेगा तो ये वाला जो हमारा पार्ट है ना, ये वाला ए इंटरसेक्शन बी वाला, ठीक है, इसका वैल्यू जीरो हो जाता है, बस याद रखिएगा। तो म्यूचुअली मतलब जब रहेगा तो इसका वैल्यू आपको सीधा उठा के यहाँ पर जब बोल दिया जाएगा म्यूचुअली एक्सक्लूसिव तो इसका वैल्यू आपको यहाँ पर जीरो रख देना, इससे ज्यादा दिमाग मत लगाइएगा। फॉर्मूला दोनों का लगभग सेम है, बस ये वाला आपको वर्ड देख लेना म्यूचुअली वाला, ठीक है। जैसे यहाँ लिखा हो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स के लिए क्या फॉर्मूला लग जाता है, तो ये वाला पार्ट जीरो हो जाएगा, इसलिए P A plus P B. अब देखिए जो सवाल आपका पूछा जा सकता है, क्या सवाल है मैं समझा देने की कोशिश करता हूँ। क्या बोला गया है, एडिशनल थ्योरम से जुड़ा हुआ सवाल है। A card is drawn from a pack of 52 cards. आप लोगों ने ताश का पत्ता देखा होगा, ताश के पत्ते में टोटल बावन कार्ड्स है। आपने क्या किया, आइदर, आइदर मतलब होता है या तो ये या तो वो, ठीक है। आप या तो डायमंड चुनोगे या तो एस का कोई पत्ता चुनोगे, ठीक है। And ace of club, club से आप क्या उठा लोगे, एक एस उठा लोगे। तो पहले बात आपको पत्ते के सारे चीज मालूम होना चाहिए कि पत्ता में क्या क्या रहता है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग जो चीज देखिए, हम लोग बेसिक क्लास में कंप्लीट किया हुआ था, जो कार्ड्स के बारे में सवाल आता वो कंप्लीट किया, वो वाला देख लीजिएगा, आपका कार्ड्स का जो कह सकते हो नॉलेज है वो एनहेंस हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो हम लोगों ने मान लिया कि ए जो है वो प्रोबेबिलिटी किसका निकालने का है, डायमंड निकालने का। बी जो है वो प्रोबेबिलिटी है कि हम लोग एक क्या निकाल रहे हैं, एस ऑफ क्लब यहाँ से निकाल रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले डायमंड कितने कार्ड होते हैं, तो तेरह कार्ड होता है, और टोटल कार्ड कितने हैं, तो बावन, काट दीजिएगा तो एक बटा चार। लेकिन यहां पर एक वर्ड लिख दिया गया है एन एस ऑफ क्लब, ए एस से क्या निकालना है आपको, क्लब निकालना है, तो इसका जो प्रोबेबिलिटी होगा वो एक बटा क्या हो जाएगा, बावन। अब यहां पर खुद सोचिए, आप एक चीज देखिएगा, आप यहां निकाल रहे हैं डायमंड, ये है आपका क्लब, दोनों का क्या कोई कॉम्बिनेशन है, क्या दोनों में कोई चीज कॉमन है? जब कोई चीज कॉमन नहीं है तो पी ए इंटरसेक्शन जो बी वाला पार्ट हो गया वो खुद ब खुद क्या हो गया आपका, जीरो हो गया। जब जीरो हो गया तो भैया आप फॉर्मूला क्यों बैठाइएगा, इसलिए यहां लिखा हुआ है पी ए यूनियन या तो ए या तो B, P A plus P B, दोनों को सॉल्व कर दीजिएगा, चौदह बटा बावन यानी सात बटा छब्बीस, इसका क्या आ जाएगा, उत्तर आ जाएगा। तो कंडीशन बस यही रखिएगा कि म्यूचुअली एक्सक्लूसिव मतलब होता है कोई चीज कॉमन निकल, जब आपको कोई चीज कॉमन नहीं निकलेगा और कॉमन नहीं निकलेगा तो ए इंटरसेक्शन बी का जो वैल्यू हो जाता है भैया वो जीरो हो जाता है। बस इससे ज्यादा कुछ भी आपको एक्स्ट्रा यहाँ दिमाग लगाना है। फिर देखिए इसी तरह एक कार्ड है, निकाल लिया गया, बोलता है कि भैया आपने क्लब जो कार्ड निकाला या तो वो क्लब होगा या तो क्वीन होगा। तो पहले जान लीजिए टोटल हमारे पास चार कैटेगरी में कार्ड बटेगा, ब्लैक कार्ड आएगा, रेड कार्ड आएगा, किंग, क्वीन, जैक, ये सब हम लोग हम लोग बेसिकली पढ़ के रखे हुए, उसमें पहला वीडियो में उसमें देख लीजिएगा। यहाँ पर हमारे पास अगर हम लोग क्लब निकालते हैं तो क्लब होता है टोटल तेरह गो और टोटल पत्ता कितना होता है बावन, तो एक बटा चार। तो हमने इसे मान लेते हैं चलिए पी ऑफ ए, ठीक है। यहाँ पर ये लिख दिया गया probability of drawing a card है तेरह बटा बावन एक बटा चार।
क्वीन कितनी होती है? चार होती है क्वीन हमारे पास। तो चार बटा बावन यानी एक बटा तेरह, यहाँ पे छोड़ दो ना, कोई दिक्कत नहीं इसमें हमारे पास। अब देखिए इन दोनों के बीच में एक कार्ड जो है वो हमेशा कॉमन है। क्या कॉमन है बोलिएगा? क्योंकि यहाँ आइदर मतलब ही होता है भैया हमारे पास ए यूनियन बी, ठीक है। आपको फॉर्मूला क्या लग जाएगा? P A plus P B minus P. अब बोलिए इंटरसेक्शन क्यों लगा? क्योंकि देखिए यहाँ जो क्वीन है वो एक क्लब का पार्ट है, यानी एक पार्ट इसका जो ए इंटरसेक्शन बी वाला है, एक कार्ड आपको क्या मिल गया? सेम। टोटल कार्ड कितना है भैया? बावन है, तो यहाँ Probability आ गया हमारे पास, तो इसलिए एक बटा बावन आ गया यहाँ से। अब देखिए इसको सॉल्व कर दीजिएगा तो आपका आंसर आएगा चार बटा तेरह। इसीलिए देखिए पहले बात तो Probability जो भी बच्चों को नहीं निकल रहा होगा, देखिए घबराइएगा मत, आपको बेसिक क्लास जिससे पहले क्लास है देख लीजिएगा कि Probability आखिर निकलता कैसे, ठीक है, क्योंकि ये इसका एक्सटेंडेड वर्जन जो हम लोग आज की इस वीडियो में चर्चा कर रहे हैं। तो सबसे पहले आपसे बच्चों आशा करता हूँ कि फॉर्मूला क्लियर हो गया होगा कि कहां पर क्या लगाना है, क्या नहीं लगाना है, कौन से क्वेश्चन में कौन सा फॉर्मूला आपको सेट होगा। पहले क्या करना है याद रखिएगा कि Probability ऑफ आपका ए यूनियन बी कब लगता है, जब आपका आइदर, आइदर मतलब या तो ये या तो ये, और दोनों के बीच में जब कुछ भी म्यूचुअल एक्सक्लूसिव मतलब क्या होता है, जब कोई चीज कॉमन ना निकले तो सीधा formula P A plus B, कुछ कॉमन निकले तो हमारे पास पी ए इंटरसेक्शन बी को लास्ट में घटा दीजिएगा। क्यों घटा दीजिएगा? देखिए इसके पीछे कारण होता है, थ्योरम है हमारे पास, ये मान के चलते ए का घर है, ये बी का घर है, दोनों के बीच में घर में देखिए ये वाला पार्ट जो सेम है, इसलिए इस पार्ट को हम लोग क्या हटा देते हैं। इसलिए जब ये हमारे पास म्यूचुअल एक्सक्लूसिव नहीं रहता है तो हम लोग इसको क्या करते हैं, इसको गिनना पड़ता है। म्यूचुअल एक्सक्लूसिव जब हमारे रह जाता है, नहीं रहता है, तो हम लोग इसको काउंट करना पड़ता है। जब म्यूचुअल एक्सक्लूसिव मतलब होता है जब कोई चीज कॉमन ना निकले, कॉमन ना निकले उसका खुद का खुद वैल्यू क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है, ठीक है। तो ये हमारे जैसे कि हमारे पास एडिशनल थ्योरम के कुछ क्वेश्चन है, आपको दो बासें यहाँ दिख रहे हैं, यानी दो डाइस आपको दिख रहा है, ठीक है। दोनों को अगर मिलाइएगा, दोनों का सैंपल स्पेस इसमें भी छः है, इसमें भी छः, दोनों को छः गुना छः कर दीजिए तो आपका total number of sample space या टोटल नंबर एक्सपेरिमेंट जो आएगा वो छत्तीस आएगा आपके पास यहाँ से, ठीक है। अब आपको देखिए क्या है, इवेंट जो है यानी पहला जो घटना है वो पहले जो डाइस में उसमें पांच आना चाहिए और दूसरे डाइस पे क्या आना चाहिए आपका छह आना चाहिए। अब आप खुद बताइए, पहले बात तो यहाँ पर दोनों दोनों डाइस है, दोनों में क्या होगा, पांच भी कॉमन आएगा आपका, क्या आएगा छह भी दूसरा डाइस में कॉमन आएगा। कब कब कॉमन आ सकता है, दोनों में क्या क्या संभावना है तो आपको निकालना पड़ेगा। इसलिए देखिए पूरा बेसिक वाला सवाल है। सबसे पहले आप आपको मैंने मालूम होना चाहिए, ए आपने मान लिया कि कोई घटना है जो फर्स्ट डाई में पांच आ रहा है, बी जो घटना है हमारे पास वो क्या है, सेकंड डाई पे क्या आ रहा है, छह आ रहा है। अब दोनों के बीच में क्या है, पी ए यूनियन बी मतलब आपको पहला डाई में पांच आना चाहिए, दूसरा डाई में आपका क्या आना चाहिए, छह आना चाहिए। और मतलब होता है आपके पास यहाँ पर यूनियन बताया गया, ठीक है। दोनों में क्या क्या कॉमन है, तो देखिए पहले यहाँ पर अगर आप देखिएगा तो क्या क्या है, पहले में पांच आएगा, एक पांच दो पांच तीन पांच चार पांच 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 छह, इस तरह पहला में एक दो तीन चार पांच छह, इस तरह देखिए लगातार सीधे चलता रहा। अब बोलिए सर आपने पांच पांच क्यों लिखा, क्योंकि यहाँ दो बार काउंट हो जाएगा, इसलिए यहाँ पर इसको आपको एक ही बार लिखना है। तो यहाँ पर हमारे पास टोटल कितने स्पेसेस बन गए, सॉरी दोनों के बीच में क्या यूनियन निकल गया, तो यूनियन हो गया हमारे पास ग्यारह, और टोटल कितना सैंपल स्पेस है तो छत्तीस। इसलिए हमारे पास पी ए यूनियन बी का वैल्यू आपके पास कितना निकल गया, तो ग्यारह बट्टा छत्तीस आपके पास यहां से आ गया। अब हमारे पास देखिए पी ए जो दिया हुआ हमारे पास, पी ए मतलब पहला डाइस में आपको पाँच चाहिए तो पाँच एक, पाँच दो, पाँच तीन, पाँच चार, पाँच पाँच, पाँच छः, टोटल छह बार हो रहा है। और टोटल हमारे पास घटनाएँ कितनी है तो छत्तीस बार, तो काट दीजिएगा तो एक बटा छः। इसलिए यहीं पर लिखा हुआ देखिए पी ए बराबर लिखा हुआ छह बटा छत्तीस मतलब एक बटा छह लिखा गया है। बी मतलब दूसरे डाइस में आपको सेकंड चाहिए, देखिए छह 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 सब में छह, तो ये भी छह बटा छत्तीस मतलब क्या, एक बटा छह। अब हमारे पास ए इंटरसेक्शन बी, इंटरसेक्शन मतलब ये होता है दोनों में कॉमन, तो पहला ही बोला गया एक डाई में एक बार पाँच आने चाहिए, दूसरे डाई में छह आना चाहिए, तो एक ही बार आएगा ना, इसलिए यहाँ पर लिखा गया देखिए पी ए इंटरसेक्शन बी बराबर एक और टोटल कितना छत्तीस बार। अब बस भैया कुछ मत करिए, यहाँ पर आपको वेरीफाई करने बोला है थ्योरम सही है गलत है। फॉर्मूला क्या होता है, P A plus P B minus P intersection B, तो एक बटा छह प्लस एक बटा छह माइनस एक बटा छत्तीस, सॉल्व कर दीजिए ग्यारह बटा छत्तीस। आप देख लीजिए हम लोगों ने जो पहले पी इंटरसेक्शन बी निकाला था वो भी क्या ग्यारह बटा छत्तीस था, तो दोनों डाटा आपका सेम मिला और ये एडिशनल थ्योरम को क्या करता है वेरीफाई या फिर कह सकते हैं प्रूव भी करता है। तो ये हमारा पहला क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखिए हमारे पास है, मैं आपको क्वेश्चन दिखा दे रहा हूँ, ये हमारा पहला ही वाला क्वेश्चन था। दूसरा क्वेश्चन देखिए, बोला गया क्या आपको ए यूनियन बी दे दिया गया, ए इंटरसेक्शन बी भी दे दिया गया, पी ए निकालना है प्लस पी बी निकालना है, बस फॉर्मूला में पुट करना निकाल देना है, आपको ज्यादा दिमाग लगाना भी नहीं है सब में। फिर P A not plus P B not, या तो इसको ए के ऊपर बार भी पढ़ सकते हैं या नॉट भी पढ़ सकते हैं, लेकिन मैथ्स के लैंग्वेज देखा जाए अभी Probability में थोड़े से नॉट के ऊपर मान के चलते हैं। देखिए फॉर्मूला तो हमारे पास वही है, P A P A union B बराबर P A plus B B P A intersection B. आप वैल्यू बैठा दीजिएगा, बस आपको कुछ नहीं करना, सारा का सारा सॉल्व हो जाएगा। अब यहां से हमारे पास क्या दिया हुआ है, पी ए निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, देखिए हमेशा Probability में कोई चीज होने का संभावना, कोई चीज नहीं होने का संभावना, दोनों का Probability हमेशा कितना होता है, एक होता है, ठीक है। होने का और नहीं होने का Probability आपको, अगर आपके पास एक निकालना है, अगर नहीं होने का निकालना है तो आप क्या करिएगा, अगर होने का निकालना है तो एक में से नहीं होने घटा दीजिए, पीबी निकालना है तो one minus PB not निकाल दीजिए। अब इसी फॉर्मूला देखिए आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा, आपको सारा का सारा फॉर्मूला यहाँ लिखा हुआ है, आंसर आ जाएगा वन पॉइंट टू। फिर बोलिएगा सर Probability तो कभी जीरो से छोटा नहीं होता, वन से बड़ा नहीं होता, तो ये वन पॉइंट टू कैसे हो गया, चिंता मत करिए, कारण बताया हुआ है। यहाँ पर Probability हम लोग जानते हैं कि एक से बड़ा कैसे हो सकता है, यहाँ पर हम लोग प्रोबेबिलिटीज का सम कर रहे हैं, जिस वजह से ये घटना हमारे पास घट रहा है, ना कि किसी पर्टिकुलर Probability का हम लोग निकाल रहे हैं, ठीक है। अब हमारे पास देखिए क्या है, एक नंबर है आप सिलेक्ट कर रहे हैं, एक से कोई नंबर हमारे पास एक से लेकर सौ तक नंबर है, पहला नेचुरल नंबर जिसे कहते हैं। Find the probability that is a number of four और सिक्स, क्या Probability और, और मतलब यहाँ पर इंटरसेक्शन, सॉरी इंटरसेक्शन बोल रहा हूँ, यूनियन, तो पी ए यूनियन बी आपको निकालना बोला गया है आपको इवेंट के लिए। तो सबसे पहले आपके पास टोटल कितने नंबर है, तो भैया सौ नंबर है, इसलिए सैंपल स्पेस क्या हो गया सौ। ए आपने माना हुआ है कि वो चार नंबर होना चाहिए, चार का टेबल होना चाहिए। भाई चार का टेबल टोटल सौ बार कितना बार पढ़ोगे तो पच्चीस बार आएगा, क्योंकि चार को अगर सौ को डिवाइड कर दो, चार को अगर सौ डिवाइड करो पच्चीस आएगा, तो एन ए का वैल्यू पच्चीस निकल गया। बी होना चाहिए छह का मल्टीपल, ये छह का टेबल पढ़ना है तो छह का टेबल छियानवे तक पढ़िएगा आप लोग। देखिए ये बात लिखा हुआ है यहाँ पर, छह से लेकर छियानवे तक कितना बार, तो सोलह बार, यानी एन बी का वैल्यू मालूम चल गया आपको। अब आप खुद सोचिए क्या चार के टेबल में और छह के टेबल में क्या कुछ ऐसे नंबर है जो यहाँ पर कॉमन है, बोलिए हाँ सर एकदम कॉमन है, यहाँ पर क्यों नहीं चिंता कर रहे हैं। कौन कौन से नंबर हमारे पास कॉमन मिलेंगे, तो देखिए यहाँ पर कौन कौन से नंबर, बारह है, बस एलसीएम याद रखना, चार और छह का एलसीएम क्या हो जाता है बच्चों, तो बारह होता है। बारह का टेबल पढ़ते रहो लास्ट जब तक सौ से कम नहीं पढ़ते हो, तो बारह चौबीस छत्तीस अड़तालीस साठ बहत्तर छिहत्तर छियानवे तक पहुंच जाओगे। तो ए इंटरसेक्शन बी का टोटल कितना नंबर निकले यहाँ से लेकर आठ नंबर आपके पास सेम निकला। अब हमारे पास क्या है, फॉर्मूला है पी ए यूनियन बी निकालने का, बैठा दो सारा का सारा फॉर्मूला आपसे निकल जाएगा, P A plus P B minus P intersection B. Formula में देखिए सब कुछ लिखा हुआ है, सब कुछ सॉल्व कर लीजिएगा। अगला उसी तरह देखिए हमारे पास पी ए दिया हुआ है, पी बी दिया हुआ है, P A intersection sorry A union B दिया हुआ है, ये एन नहीं इंटरसेक्शन है। क्या आप बताइए निकाल सकते हैं? आप खुद बताइए पी इंटरसेक्शन भी निकाल नहीं सकते। आपके पास फॉर्मूला दे दिया गया, फॉर्मूला में सब कुछ पुट करिए और अपने आप इस सवालों को देखिए सॉल्व करना सीखिए। फिर हमारे पास फिर क्या दिया हुआ है, पी ए दिया हुआ है, ठीक है अच्छी बात है, पी बी दिया हुआ है, पी ए इंटरसेक्शन बी दिया हुआ है, बोलता भाई नॉट ए निकालो, नॉट बी निकालो, पी ए और बी निकाल के दो। तो सबसे पहले आप क्या करिए, आपको नॉट ए ने पूछा गया ना, आप नॉट ए मतलब क्या होता है, वन माइनस पी ए घटा दो, पी के ए के ऊपर बार लिख दो या नॉट लिख दो, भाई दोनों का कोई मतलब चेंज नहीं होता, दोनों सेम ही है। पी बी पूछा है, पी नॉट बी पूछा है, तो वन माइनस पी बी कर दो, वहां से आंसर निकल जाएगा। लास्ट में हमारे पास देखिए क्या था, देखिए वही वाला लिखा हुआ है, और हमारे पास पी नॉट ए आ गया। इसी तरह हमारे पास पी ए हमने निकाल लिया था, और यहाँ पर पी इंटरसेक्शन बी पूछा गया तो वैल्यू में पुट कर देना, आपको सारा का सारा जवाब मिल जाएगा। इस तरह देखिए आप लोग खुद ब खुद क्या कर सकते हैं, Probability का जो भी सवाल आएगा आप निकाल सकते हैं। ये पीडीएफ आपको देखिए मिल जाएगा, एक बार देख लीजिएगा। यहाँ जब भी म्यूचुअल एक्सक्लूसिव बोलेगा, पी ए इंटरसेक्शन बी का वैल्यू क्या हो जाएगा बच्चों, जीरो। और यही सवाल मैंने आपको दिखाने के यहाँ बता रहा हूँ। देखिए पी ए दिया हुआ है, पी बी दिया हुआ है, ए इंटरसेक्शन बी का वैल्यू जीरो, क्योंकि म्यूचुअल एक्सक्लूसिव मतलब होता है कुछ भी चीज कॉमन नहीं निकलना, जब कॉमन नहीं निकले तो भैया जीरो होगा। आप लोग इसे पुट कर लीजिएगा, सॉल्व कर दीजिएगा इस तरह करके। देखिए सबको डाटा आपको समझना पड़ेगा क्या है क्या नहीं। तो ये हमारा पूरा पूरा एडिशनल थ्योरम रहा जो मैंने आपको समझा दिया यहाँ पर। तो फिलहाल हम लोग इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग आप सभी बच्चों को मल्टीप्लिकेशन थ्योरम पढ़ाएंगे। फिर नेक्स्ट क्लास हमारा थ्योरम ऑफ कंडीशनल Probability जो आपका सिलेबस का टॉपिक है वो हम लोग कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मिलते हैं इस वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।